नमस्कार, मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं किस प्रकार से आप एसबीआई का reward पॉइंट से अपना मोबाइल को रिचार्ज कर सकते हैं। तो एसबीआई आपको एक reward भी देती है। यदि एसबीआई का आप एटीएम या फिर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसमें एक reward आपको मिलता है। तो उस reward को चेक करने के लिए एक ऐप भी है और आप योनो ऐप से भी उसको चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको हम अभी योनो से बताते हैं। तो यदि आपका योनो ऐप है तो उसको आपको लॉगिन कर लेना है। तो योनो का आपको फुल सर्विस ऐप लॉगिन करना है। योनो एसबीआई जो फुल सर्विस ऐप है, इसमें आप जो उसका जो आपको reward मिलता है उसको आप इजी से रिडीम कर सकते हैं और रिचार्ज कर सकते हैं, उससे अपना मोबाइल को रिचार्ज कर सकते हैं। तो देखिए, जब योनो को आप लॉगिन कर लेते हैं तो इस प्रकार से आपको इंटरफेस मिल जाता है। तो यहाँ पर नीचे में एक ऑप्शन आपको मिल जाता है एस बी आई reward का। नीचे में देखिए एक ऑप्शन आपको मिल जाता है एस बी आई rewards. तो ये rewards वाला ऑप्शन में आपको यहाँ पर नीचे में टैप कर देना है। तो अगर यदि आप पहली बार अगर यदि आप लॉगिन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको साइन अप करना होगा। तो आपका यहाँ पर डायरेक्ट reward पॉइंट दिख जाएगा। देख सकते हैं मेरा यहाँ पर चार सौ बिरासी reward पॉइंट यहाँ पर दिख रहा है। तो इसको अभी आपको रिडीम करके बताएंगे। तो रिडीम करने के लिए यानी कि यदि आप Mobile Recharge करना चाहते हैं रिडीम करके तो इसी ऑप्शन से आपका रिचार्ज हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टैप, अब यहाँ पर आपका बैलेंस दिख जाएगा। देख सकते हैं एक अलग टैब है, माई rewards का एक अलग टैब बना हुआ है। तो इसमें आपका सारा डिटेल्स यहाँ पर कितना पॉइंट आपका है, कितना एक्सपायर हो गया, ये सारा डिटेल्स यहाँ पर दिख जाएगा। तो यहाँ कुछ टर्म एंड कंडीशन है, तो इसको आपको I agree में टैप कर देना है इस प्रकार से। तो जो भी एसबीआई का टर्म एंड कंडीशन है वो आपका फॉलो हो जाएगा। उसके बाद देखिए जो reward का पोर्टल है वो आपका खुल जाएगा। और अगर यदि आप साइन अप नहीं किए हुए हैं तो यहाँ पर आपको यूज़र नेम और जो है पासवर्ड यहाँ पर आपको साइन अप वाला लिंक में जाके आपको बना लेना है। एक यूज़र आईडी और एक पासवर्ड बना लेना है। ये आपका अलग यूज़र आईडी पासवर्ड होता है और जो बैंकिंग का यूज़र आईडी पासवर्ड होता है वो अलग होता है। तो आप यहाँ पर सेम भी रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है आपका। वो भी आपका जो नेट बैंकिंग का यूज़र आईडी पासवर्ड है उसी से सेम पासवर्ड और जो आईडी है उसको सेम आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से आपका ये लॉगिन हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर सारा जो आपका क्रेडेंशियल है, या फिर अगर यदि आप न्यू बना रहे हैं तो न्यू वाला का क्रेडेंशियल आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद एक कैप्चा कोड है, तो कैप्चा कोड को भी आपको फिल कर देना है, सही सही फिल करना है तो आपका ये लॉगिन हो जाएगा। कैप्चा कोड आपको सही सही यहाँ पर फिल करना है, जो लिखा हुआ है सेम सेम आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर लॉगिन में आपको एक बार टैप कर टैप कर देना है। तो जैसे ही लॉगिन में आप टैप करते हैं तो आपका ये लॉगिन हो जाएगा, देख सकते हैं। अब रिचार्ज करने के लिए देखिए एक ऑप्शन आपको यहाँ पर रिचार्ज का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस ऑप्शन में आपको यहाँ पर टैप कर देना है। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो सारा जो मोबाइल प्रोवाइडर है सारे का यहाँ पर आपको लिंक मिल जाता है। अब यहाँ पर आपका जो जिस कंपनी का मोबाइल को रिचार्ज करना चाह रहे हैं यहाँ पर उस कंपनी का जो मोबाइल नंबर है आपको यहाँ पर डाल देना है।
उसके बाद आपको कंपनी सेलेक्ट कर लेना है, जो आपका सर्विस प्रोवाइडर है यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर व्यू प्लान से आप प्लान्स को देख सकते हैं, जो रिचार्ज प्लान है उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं और जिस प्लान को आपको रिचार्ज करना है यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर फिर एक टर्म कंडीशन है तो यहाँ पर भी आपको टिक लगा देना है। उसके बाद नीचे में देखिए कंटिन्यू का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर कंटिन्यू में आपको फिर से टैप कर देना है। उसके बाद देखिए एक प्रीव्यू आ जाता है, तो आपको मिला लेना है नंबर और जो अमाउंट है उसको आपको मिला लेना है। उसके बाद नीचे में देखिए प्रोसीड का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो आपका जो reward पॉइंट है वो आपका पैसा में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाएगा, देख सकते हैं इस प्रकार से। उसके बाद जो बाकी रेस्ट अमाउंट अगर यदि आपका बचता है तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो पॉइंट है चार सौ बेरासी पॉइंट है, जो कि पैसा में कन्वर्ट होने के बाद जो है यहाँ पर देखिए 120 पॉइंट हमको यहाँ पर मिल रहा है, देख सकते हैं ये 120 रुपया यहाँ पर हमको मिल रहा है। तो ये ये 120 रुपया मेरा reward से रिचार्ज होगा और बाकी जो मेरा अमाउंट बच रहा है उसको यहाँ पर आप अपना डेबिट कार्ड से यहाँ पर आप उसको पे कर सकते हैं। तो यहाँ पर फिर से आपको डेबिट कार्ड का डिटेल्स को इंटर कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर मेक पेमेंट है, का सारा डिटेल्स, नेम और सीवीवी कोड ये सब आपको फिल कर देना है। उसके बाद मेक पेमेंट में आपको टैप कर देना है। उसके बाद जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसमें आपको एक ओटीपी आ जाएगा, तो ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। जो भी ओटीपी आता है यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद कन्फर्म में आपको यहाँ पर टैप कर देना है। कन्फर्म में जैसे ही टैप करते हैं आपका जो मोबाइल है वो रिचार्ज हो जाएगा, देख सकते हैं इस प्रकार से। तो एक ओटीपी आपका फिर से आता है, तो देख सकते हैं ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद मेक पेमेंट में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो ओटीपी थोड़ा लेट से आता है तो कभी-कभी, तो आपको वेट कर लेना है। उसके बाद मेक पेमेंट में आपको यहाँ पर टैप कर देना है। तो अब देखिए आपका जो मोबाइल है वो रिचार्ज हो जाएगा, देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से आप reward पॉइंट से, एसबीआई का reward पॉइंट से अपना मोबाइल को रिचार्ज कर सकते हैं। यही प्रोसेस है। इससे संबंधित और किसी प्रकार का आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं, हम उसमें जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो यही कंप्लीट प्रोसेस है। इसी प्रकार से आप एसबीआई का reward पॉइंट को यूज कर सकते हैं, नहीं तो आपका वो एक्सपायर हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इसी प्रकार का वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।